जय हिंद। Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो सेक्शन में दोस्तों मैं आपके लिए लेकर के आया हूं सामान्य विज्ञान के वन लाइन वाला क्वेश्चन, जो है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, 1000 प्रश्न इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं। फटाफट पढ़ेंगे और जो है दोस्तों कॉन्सेप्ट जो है क्लियर करते हुए हम समझने की कोशिश करेंगे। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं mandi nirikshak exam को लेकर के या फिर कोई भी एग्जाम हो, चाहे आपका PSC हो, व्यापम हो या फिर कोई भी पुलिस भर्ती का हो, कांस्टेबल भर्ती का हो, SSC का हो, UPSC का हो, तो उसमें सामान्य विज्ञान से प्रश्न पूछे जाते हैं। उन सभी के लिए भी आपके लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण होने वाला है और इसका PDF आपको किस तरीके से मिलेगा मैं वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों साइंस के इस पोर्शन से अगर कोई भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो उसके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। लेकिन अगर आप mandi nirikshak के लिए बेस पर अगर देखना चाहते हो तो 150 अंकों के 150 प्रश्न पूछे जाएंगे दोस्तों। उसमें सामान्य ज्ञान से रिलेटेड 35 अंकों का प्रश्न जो है पूछा जाएगा, जिसमें 35 प्रश्न जो है पूछे जाएंगे। तो वहाँ से आप देख सकते हो अलग अलग सेक्शन से अलग अलग प्रश्न जो है पूछे जाएंगे। तो भारतीय व्यवस्था संविधान से भी प्रश्न आएगा, भारतीय इतिहास से प्रश्न आएगा, भूगोल और भारतीय अर्थव्यवस्था और सामान्य विज्ञान से 35 अंकों के 35 प्रश्न आएगा। अगर हम लोग अंकों को डिवाइड करें तो एक एक पोर्शन से 7-7 अंकों के साथ प्रश्न जो है पूछे जाएंगे। ठीक है, तो क्योंकि इसमें 5 पार्ट है और 35 अंक है तो 5 सत्ते कितना हो जाएगा, 35 हो जाएगा। तो प्रत्येक पोर्शन से 7-7 जो है प्रश्न पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो विज्ञान का वन लाइन फैक्ट क्वेश्चन हम प्रिपरेशन कर रहे हैं दोस्तों। तो चलिए मैं एक एक सभी चीज़ों को पढ़ रहा हूँ, आप सिर्फ केयर होके प्रश्नों को सुनिए, आंसर को सुनिए और अपने दिमाग में रखते जाइए। ठीक है, तो देखिए बच्चों का मानसिक एवं शारीरिक विकास जो अवरोध उत्पन्न करता है वो किसकी कमी से होता है, वो थायरॉक्सिन की कमी से होता है। रक्तचाप को मापने वाला यंत्र जो होता है दोस्तों फिजियोमेंटोमीटर कहलाता है। मनुष्य जो है सुन नहीं सकता, किस ध्वनि को सुन नहीं सकता, पराश्रव्य ध्वनि को वह सुन नहीं सकते। और साथ ही साथ श्वेत रक्त का औसत जीवन काल कितना होता है, तो 1 से 4 दिन का औसत जो है काल होता है श्वेत रक्त कणिका का, जिसे हम वाइट ब्लड कार्पस के नाम से भी जानते हैं। वायुमंडल में नाइट्रोजन की कितनी प्रतिशत है, तो 78% जो है नाइट्रोजन की जो है प्रतिशत मात्रा है। स्थायी और अस्थायी कठोरता को दूर करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है दोस्तों, किसकी उपस्थिति में होता है यह, सोडियम कार्बोनेट की उपस्थिति में होता है। और यह स्थायी और अस्थायी कठोरता दूर होता है किससे, सोडियम कार्बोनेट से। ठीक है, देखते हैं जल में स्थायी कठोरता का जो कारण है वो क्या है कि कैल्शियम और मैग्नीशियम के जो सल्फेट होते हैं वो खुले रूप में होते हैं, इस वजह से जल की कठोरता बढ़ जाती है। कैमरा दूरबीन में लेंस, विद्युत बल्ब तथा धूप में चश्मे जो प्रयोग होता है वो किसका होता है, तो वो होता है क्लिंट कांच का होता है। क्योंकि दोस्तों कांच के भी अलग अलग टाइप होते हैं, फ्लिंट कांच हो गया, क्राउन कांच हो गया, ठीक है, इस तरीके का जो है कांच के प्रकार होते हैं। अगला प्रश्न है पारा, तांबा एवं एल्यूमिनियम के प्रमुख अयस्क क्या कहलाते हैं, तो ये दोस्तों अगर क्रम में बात करें तो डोलोमाइट, लाइटर तथा आपका प्रेनोकाइट के होते हैं, ठीक है, उसके मुख्य अयस्क हैं। कांसा मिश्र धातु है, तो कांसा जो है किस किस का मिश्र धातु है? वो तांबा और टिन का मिश्र धातु है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है। शुद्ध सोने की जो मात्रा होती है वो क्या होता है? 24 कैरेट का होता है। लोहे का सबसे शुद्धतम रूप जो है पिटवा लोहा को कहा जाता है। इसके बाद आता है दोस्तों ढलवा लोहा, ठीक है। तो पिटवा लोहा जो होता है उसमें सबसे ज़्यादा शुद्ध रूप माना जाता है लोहे का। सबसे कठोर पदार्थ है हीरा। प्राकृतिक रबर बहुलक होता है आइसोप्रीन, ठीक है। और मानव स्वास्थ्य संश्लिष्ट पहला रेशा कौन सा है? तो वह है नायलॉन है। तो मानव द्वारा निर्मित किया गया पहला रेशा क्या है? नायलॉन है। सबसे उत्तम कोयला क्या है दोस्तों? एंथ्रासाइट है, जिसमें लगभग 85 से 90% जो है कार्बन उपस्थित होता है। नॉन स्टिक में बर्तनों में परत बनी होती है, तो जो नॉन स्टिक बर्तन होते हैं उसमें क्या होता है? टेफ्लॉन की जो है परत बनी होती है, जिसके कारण खाना उसमें नहीं चिपकता है। वायुमंडल में नहीं पाई जाने वाली अक्रिय गैस कौन सा है दोस्तों? रेडॉन है। और एक होता है जीनॉन, जिसको क्या होता है मानव निर्मित द्वारा पाया जाता है, ठीक है। तो रेडॉन भी जो है वैज्ञानिकों एवं प्रयोगशालाओं में इसको तैयार किया जाता है। गुब्बारों में प्रयोग होता है हीलियम गैस, और फोटोग्राफी में उपयोग होता है सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग होता है। जल की स्थायी कठोरता का जो कारण है वो क्या है? कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट का घुला होना, ठीक है, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया। लोहे में जंग से बचने के लिए चढ़ाई जाती है जिंक की परत कहा जाता है, जिंक की परत चढ़ाई जाती है, जिसको गैल्वेनीकरण के नाम से भी जाना जाता है। विद्युत धारा मापी जाती है, तो विद्युत धारा किसमें मापते हैं? अमीटर से नापते हैं, और वोल्टेज को मापने के लिए वोल्ट मीटर का प्रयोग किया जाता है। तो अदिश राशि कौन कौन सा है दोस्तों? तो वो है कार्य, ऊर्जा, ताप, समय, चाल। ये जिनकी जो दिशा है और परिणाम जो है निश्चित नहीं होता है वो क्या कहलाता है? अदिश राशि कहलाता है, ठीक है। विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत जो है दोस्तों गाजर है। चूँकि विटामिन ए की कमी से जो है जो आंख में ना दिखने वाली जो है ना कुछ रतौंधी नामक जो बीमारी है वो होता है विटामिन ए की कमी से। विटामिन ए की जो विटामिन की जो खोज हुई है 1909 में फंक नामक वैज्ञानिक के द्वारा जो है किया गया है। जठर रस में पाया जाता है, तो जठर रस में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है, जो हमारा जो बेस है उसको क्लियर करने के लिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो स्रावित करता है। लाइकेन में परस्पर सहजीव मौजूद होते हैं, तो लाइकेन नामक जो एक पौधा होता है उसमें सहजीवी होता है, जिसको कवक और शैवाल के नाम से जानते हैं, ठीक है। दोनों क्या होते हैं? आपस में सहजीवी अपना जीवन यापन करते हैं। लार में पाया जाने वाला एंजाइम क्या कहलाता है? तो लार में जो पाया जाता है वो टाइलिन होता है। हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला तत्व जो है आयरन होता है, अर्थात लोहा होता है। इसी की कमी से एनीमिया नामक रोग होता है। प्रोटीन का पाचन होता है छोटी आंत में, क्योंकि जितना भी प्रोटीन होता है उनका पाचन जो है आंत में ही होता है। और सबसे लास्ट में जो पाचन होता है वो किसका होता है दोस्तों? अवशोषण, वो पानी का होता है, ठीक है। भोपाल गैस कांड जो रिसाव हुआ था उसमें कौन सा गैस था? तो दोस्तों उसमें मेथाइल आइसोसाइनाइड का जो है गैस था, तो आप इसको याद रखिए, बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है। यूरिया अधिकतम मात्रा में पाई जाती है तो कहाँ किसमें पाया जाता है, तो मूत्र में जो है ये पाया जाता है, ठीक है। तो और यूरिया जो है बाद में इसमें अमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। पेप्सिन का उदाहरण क्या है, एंजाइम है। तो एंजाइम जो एक प्रकार का क्या है, पेप्सिन का ये उदाहरण है। दूध में यह विटामिन नहीं पाया जाता, मतलब कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता, विटामिन सी, ठीक है। उसी तरीके से टॉक्सिन है, तो एक प्रकार का क्या है दोस्तों, ये टॉक्सिन जो है एक प्रकार का जहरीला पदार्थ है, ठीक है। एंजाइम की रचना होती है तो वो किसमें होती है, अमीनो अम्ल में होती है। जितने भी प्रोटीन होते हैं ना सब अमीनो में अम्ल से ही मिलकर के बने होते हैं। फलों एवं सब्जियों में नहीं पाया जाता, तो विटामिन डी जो है नहीं पाया जाता। विटामिन डी हमें केवल और केवल सनलाइट से मिलता है। दरअसल विटामिन डी हमारे बॉडी में पहले से ही रहता है, लेकिन एक्टिव रूप में नहीं रहता। जैसे ही सनलाइट पड़ता है उसमें तो हमारा जो बॉडी का विटामिन डी रहता है वो क्या हो जाता है, एक्टिव होता है, ठीक है। तो विटामिन डी को एक्टिव करने के लिए ही सनलाइट की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन सामान्य तौर पर सभी को यही पढ़ाया जाता है कि विटामिन डी जो है सन की रोशनी में मिलता है, ठीक है। मलेरिया एक प्रकार का क्या है, परजीवी है, जो किसके कारण होता है, मादा एनाफिलीज मच्छर के कारण होता है। मानव मूत्र विसर्जन में होता है विटामिन मतलब होता है किसमें, विटामिन सी, मतलब कहा जाए तो ये वाला गलत हो जाएगा। तो मानव मूत्र में विसर्जित होता है, क्या होता है दोस्तों, तो यूरिया, ठीक है। तो यहाँ पर यूरिया आ जाएगा। अब देखते हैं सबसे लंबा कृमि होता है, तो टेप कृमि होता है जो काफ़ी सबसे लंबा होता है। प्रकाश वर्ष मात्रक है, तो दूरी का जो है मात्रक है क्या, प्रकाश वर्ष, ठीक है। तो हमारा जो प्रकाश है उसकी स्पीड जो है 3 लाख प्रति सेकंड की स्पीड में क्या होता है, वो चलता है। कपड़ा सुखाने हुआ तथा दूध से मक्खन निकालने के लिए जिस मशीन का प्रयोग किया जाता है उसमें क्या होता है, अभिकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर क्या होता है, क्योंकि वो लगातार घूमते रहता है और जो कण होते हैं वो कहाँ निकल जाता है, बाहर की ओर निकल जाते हैं, ठीक है। मानव शरीर में जल की मात्रा शरीर के बाहर का होता है, कितना होता है, तो 7% होता है, तो 70% है, ठीक है। तो 70% आप याद रखिए, 70% है ये, ठीक है। 70% जो है बाहर किसका होता है, जल का होता है। देखते हैं मनुष्य की मस्तिष्क का वजन कितना होता है, तो 1300 ग्राम जो है मस्तिष्क का वजन होता है। ऊँट का गर्भावधि काल कितना होता है, तो 220 से 350, सॉरी 320 से 350 दिनों का क्या होता है, इनका गर्भावधि काल होता है। गाय तथा भैंस का गर्भावधि काल जो है कितना होता है, 280 से 300 दिनों का होता है। पैतृक का मतलब पैतृक का सिद्ध करने में सहायक है, तो क्या है दोस्तों, मतलब अनुवांशिकता को है ना, अनुवांशिकता को सिद्ध करने के लिए डीएनए होता है और फिंगरप्रिंट तो उसमें यूज़ नहीं होता, ठीक है। तो इसमें सिर्फ क्या हो जाएगा, डीएनए जो है उनका पैतृक का सिद्ध करने के लिए सहायक होता है, क्योंकि फिंगरप्रिंट सबका अलग अलग होता है। सदिश राशि क्या होता है, तो सदिश राशि वे राशियाँ होती है जिनका परिणाम और दिशा जो है निश्चित होती है। तो त्वरण है, बल विस्थापन है, संवेग है, ये सभी सदिश राशि के अंतर्गत आएगा। सबसे अधिक तथा सबसे कम तरंग दैर्ध्य होता है किसका, लाल रंग का सबसे अधिक होता है और बैंगनी रंग का क्या होता है, सबसे कम होता है। सबसे प्रत्यास्थ स्टील कौन सा, सबसे प्रत्यास्थ पदार्थ कौन सा है, तो वह है स्टील, मतलब प्रत्यास्थ मतलब तनने वाला, ठीक है, तो वो क्या है, स्टील हो जाएगा। सबसे कठोर धातु क्या है, प्लेटिनम धातु है, ठीक है। और हीरा भी कहा जाता है, लेकिन सबसे कठोर जो धातु की श्रेणी में आ जाता है वो प्लेटिनम है, ठीक है। अधातु के रूप में हीरा आ जाता है, तो इसलिए धातु में बोले जाएंगे तो प्लेटिनम आ जाएगा, ठीक है।
शुष्क बर्फ कहलाता है। तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है दोस्तों उसको क्या कहा जाता है? शुष्क बर्फ के नाम से जाना जाता है। परमाणु के नाभिक में जो रहता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है उपस्थित होता है, इन्हीं नाभिक के चारों ओर जो है इलेक्ट्रॉन गति करते रहता है। बर्तनों में कलई करने के लिए उपयोग होता है अमोनियम क्लोराइड का प्रयोग होता है, आपने देखा होगा, ठीक है, जिसमें उसको कलई करने के लिए मतलब उसको रंग चढ़ाने के लिए सब बोल सकते हैं। फटाके में हरा रंग किसके कारण होता है? तो बोरियम के कारण होता है। फटाके का जो मसाला होता है उसमें बोरियम अगर मिला हुआ है तो उस फटाके का जो निकलने वाली रोशनी होगी वो हरा रंग का होगा, ठीक है। एक अश्वशक्ति के बराबर होता है दोस्तों, तो 246 वॉट जो होता है वो एक HP, अश्वशक्ति मतलब क्या होता है, HP को ही दर्शाता है। अगर आपके घर में अगर कोई मोटर चल रहा है, 3 HP का मोटर चल रहा है तो कितना वॉट लेगा वो, 746 मल्टीप्लाई बाई 3 कर दीजिए। अगर 5 HP का मोटर चल रहा है तो 746 मल्टीप्लाई बाई क्या कर दोगे आप, 5 कर दोगे, तो आपको जो है कितना वाट उसका ले रहा है आपको पता चल जाएगा, ठीक है। जल्दी देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। जल का घनत्व अधिकतम तथा न्यूनतम होता है, तो वो 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या होता है, अधिकतम और न्यूनतम उसी समय ही होता है, ठीक है। पदार्थ का लघुत्तम अंश क्या होता है? तो पदार्थ का जो लघुत्तम अंश होता है वो क्वार्क होता है। लेंस की क्षमता को किससे मापा जाता है? तो लेंस की क्षमता को डायोप्टर से नापा जाता है। जैसे हम लंबाई को मीटर से नापते हैं ना, उसी तरीके से लेंस की जो क्षमता होती है उसको डायोप्टर से मापते हैं। जैसे आपका अगर कुछ किसी को चश्मा लग गया 0.5 का, 0.2 का या फिर 2.1 का है ना, तो माइनस और प्लस में, तो उसको डायोप्टर्स ही उसका क्या होता है, मात्रक होता है। इंद्रधनुष के बीच का रंग होता है हरा रंग का होता है, ठीक है। विद्युत फ्यूज का जो मिश्रण होता है किससे मिलकर के बना होता है? तांबा, सीसा एवं टीन का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन कर लीजिए, बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है। कांसा मिश्र धातु है किसका है? तांबा व टीन का है, ये भी बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है। अभी थोड़ी देर पहले मैं इसी प्रश्न को फिर से बताया था। सबसे हल्की धातु कौन सा है? लिथियम धातु है। फलों को पकाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो एसिटिलीन गैस का जो है प्रयोग किया जाता है, ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है। इसी तरीके से जो है कार्बेट का भी इसमें प्रयोग किया जाता है फलों को पकाने के लिए, क्योंकि उसी कार्बेट से ही एसिटिलीन गैस जो है निकलता है। कार्बेट सामान्य तौर पर कार्बेट पत्थर के नाम से भी आपने सुना होगा मार्केट में, ठीक है। तो लोहे को इस्पात में बदलने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो उसको निकल धातु का जो है प्रयोग किया जाता है कि लोहे को इस्पात में बदलने के लिए, ठीक है। विटामिन की खोज किसने की थी? तो फंक नामक वैज्ञानिक ने, मैंने पहले ही बताया था आपको, ठीक है। 1909 में जो इनके द्वारा खोज किया गया था। और विटामिन की अगर मैं बात करूँ टाइप कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार का होता है। एक पहला होता है जल में घुली और दूसरा क्या होता है, वसा में घुली है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं प्राकृतिक गैस का मिश्रण कौन कौन सा है, ब्यूटेन और पेंटेन का होता है। LPG जो गंध मिलाया जाता है उसमें क्या होता है दोस्तों, गंध जो मिलाया जाता है उसमें सल्फर के यौगिक मेथाइल फर्मनाइट जो है उनको मिलाया जाता है। सामान्य तौर पर जो है प्रोपेन को इसको गिना जाता है। विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक की श्रेणी में किसको जाना जाता है? चांदी को जाना जाता है। कृत्रिम वर्षा के लिए उपयोग में लाया जाता है सिल्वर आयोडाइड का। तो वातावरण में सिल्वर आयोडाइड का अगर छिड़काव करते हो तो कृत्रिम तरीके से वहीं पास जो है इसका संघनन हो जाता है और वहाँ पास उपस्थित नमी की वजह से वहाँ पास बारिश होती है, ठीक है। लोहा, निकिल एवं क्रोमियम के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं दोस्तों स्टेनलेस स्टील कहते हैं। तो बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है कि स्टेनलेस स्टील जो है किनका किनका मिश्रण है, तो लोहा, निकिल एवं क्रोमियम का जो है मिश्रण धातु है। जैसे आपने स्टील का स्केल जो देखा है ना, जो 1 मीटर का सॉरी 1 फीट का होता है, है ना, 30 सेंटीमीटर का, वो स्टेनलेस स्टील ही उसमें लिखा रहता है, तो उसमें लोहा, निकिल एवं क्रोमियम, ठीक है, लोनिको, तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हो। हड्डियों एवं दांतों में उपस्थित होता है तो कैल्शियम फास्फेट होता है। और हमारे शरीर का सबसे मजबूत जो अंग है वो क्या होता है? जबड़ा है, ठीक है, हमारा दांत है, तो ये क्या हो जाएगा? कैल्शियम फास्फेट के जो है उपस्थित होता है, इस वजह से ये होता है, ठीक है। उसी तरीके से सोल्डर मतलब सोल्डरिंग जो हम करते हैं ना, उसमें किसका किसका मिश्रण होता है, तो उसमें सीसा एवं टिन का जो है मिश्रण होता है, ठीक है, जिसको सामान्य तौर पर रांगा जो बोला जाता है ना वो, ठीक है। शुद्धतम सोने की जो शुद्धता होती है वो 24 कैरेट का होता है। लोहे का सबसे शुद्धतम रूप क्या होता है? पिटवा लोहा होता है। सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? हीरा है। और प्राकृतिक बहुलक कौन सा है? आइसोप्रीन है। मानव द्वारा संश्लेषित पहला रेशा कौन सा है? नायलॉन, जो मैंने अभी बताया थोड़ी देर पहले। तो यहाँ तक आपने जो है देख ही लिया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। जो वायु का बुलबुला जल में व्यवहार करता है तो किस तरीके से व्यवहार करता है? अवतल लेंस की तरह व्यवहार करता है। चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने जो है इसका आविष्कार किया था। और विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत कौन सा है? आंवला है, जिसमें विटामिन सी, जिसमें जितने भी खट्टे पदार्थ आते हैं सभी के सभी विटामिन सी के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है। खून का लाल रंग किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण होता है, जिसमें आयरन पाया जाता है। तो हीमोग्लोबिन का जो यौगिक होता है वो किसका बना होता है? वो प्रोटीन का ही बना होता है, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं का जो जीवन काल होता है वो कितना होता है? 120 दिन का होता है। यही जो सबसे अधिक दिनों तक जिंदा रहते हैं। हमारे पास जो तीन कणिकाएँ होते हैं ना, red blood corpuscle, white blood corpuscle और प्लेटलेट्स, तो ये रेड ब्लड कार्पस जो है उनका जीवन काल 120 दिन का होता है। रुधिर का थक्का जमने के जो सहायक होता है वो विटामिन के के कारण ही उपस्थिति के कारण होता है, ठीक है। रुधिर का तरल भाग जो है उसको क्या कहा जाता है? प्लाज्मा कहा जाता है, जिसको सामान्य तौर पर सीरम के नाम से भी जाना जाता है। तो रक्त समूह का सर्वाधिक दाता एवं सर्वग्राही किसको कहते हैं भाई? तो जो ओ होता है ना, ओ पॉजिटिव, वो सर्वाधिक दाता के नाम से जाना जाता है, मतलब ओ जो है यूनिवर्सल डोनर के नाम से भी जाना जाता है। और सर्वाग्राही मतलब जो है लेने वाला, तो AB positive को लेने वाला या फिर यूनिवर्सल एक्सेप्टर के नाम से इसको जाना जाता है। तो AB और O जो है यहाँ पर इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा जा चुका है। तो अगर आपका जो ब्लड ग्रुप है उसका अकॉर्डिंग भी आप इसको याद रख सकते हो। ओ मतलब भाई पूरा यूनिवर्स को वो दे सकता है, जीरो है ना, तो इस तरीके से भी याद रख सकते हो। AB है तो ये क्या हो जाएगा, वो ले सकता है। मानव शरीर में गुर्दे का प्रमुख कार्य क्या है? तो भाई गुर्दे का जो कार्य है वो शरीर के बेकार द्रव्य को बाहर निकालने का काम करता है, ठीक है। मतलब जो छोटी आंत बड़ी आंत जो होता है ना उसे ही कोई गुर्दा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। किसकी कमी से रतौंधी नामक रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से होता है और गाजर इसके लिए इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है इसको रतौंधी के लिए, ठीक है। तो शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? 206, बताने की जरूरत नहीं है। इंद्रधनुष बनता है सूर्य के ठीक विपरीत का जो चमकता है और मृत मरीचिका बनने का जो कारण है वो क्या होता है दोस्तों? पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। इसी की वजह से हम जो है मरीचिका जो बनता है, जैसे हम रोड पर चलते हैं धूप का मौसम रहता है तो ऐसा लगता है जैसे ऑयल गिरा हुआ है, है ना, तो ये और पास में जाकर के देखते हैं तो ऑयल वॉयल कुछ नहीं रहता है ना। तो ये किसकी वजह से होता है? मरीचिका के कारण होता है। और मरीचिका में होता क्या है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटनाएं वहाँ पास होती है। पित्त उत्पन्न होता है तो यकृत से जो है पित्त रस का उत्पन्न होता है और जठर रस से निकलता है, लेकिन पित्त में क्या होता है? स्टोर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है दोस्तों स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? 120 से अधिकतम और 80 जो है मिनिमम होता है। समुद्र का जल नीला दिखाई देता है तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है, और यही जो है दोस्तों कृष्णन के द्वारा जो है ये दर्शाया गया था, मतलब चंद्रशेखर वेंकट मतलब CV Raman जो है उन्हीं के द्वारा जो है प्रकाश समुद्र का रंग नीला दिखाई देता है, ये बताया गया था। इन्हीं की खोज के लिए दोस्तों 28 जो तारीख है उनको क्या हुआ था, इनका खोज किया गया था। इनका जन्मदिन के दिवस पर ही विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 और 2000 मतलब 1930 में, 1900 है ना, 1930 में इनको नोबेल प्राइज़ से भी नवाजा गया था, ठीक है। तो 28 तारीख को जो फरवरी आता है ना, तो इस समय इनको दिया जाता है, 28 फरवरी जो है विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए देखते हैं, वायु का बुलबुला जल में व्यवहार करता है, तो भाई अवतल दर्पण की तरह भांत व्यवहार करता है। चेचक के टीके का आविष्कार एडवर्ड जेनर, तो ये बता दिया हूँ मैं। इंसुलिन शरीर में बनती है, तो इंसुलिन कहाँ बनता है? अग्नाशय के द्वारा बनता है। राइबोसोम पादप का जो है भूमिका प्रारूप है, तो तना का है। शरीर में सबसे मजबूत हड्डी कौन सा है? जबड़े की हड्डी, जो मैंने थोड़ी देर पहले बताया। शरीर में सबसे लंबी अस्थि कौन सा है? तो जांघ की हड्डी, जिसको हम लोग फीमर की हड्डी भी कहते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से हमारा जो है हृदय एक बार में कितनी बार धड़कता है? तो 72 बार जो है धड़कता है। ये जो है सामान्य वयस्क आदमी का है। अगर हम लोग बच्चे की बात करें तो बच्चे का जो है 105 बार जो है धड़कन धड़कता है, ठीक है। तो रक्त के अशुद्ध पदार्थों का अलग होना क्या कहलाता है? वो किडनी में होता है, मतलब अलग होने का जो कार्य है किसमें होता है? किडनी में होता है, जिसको सामान्य तौर पर वृक्क कहा जाता है। शरीर की सबसे बड़ी कोशिका क्या है? तंत्रिका तंत्र है, ठीक है। नर्वस सिस्टम हमारा जो है वो सबसे बड़ा कोशिका है। हाइड्रोफोबिया संबंधित है, तो भाई फोबिया का अर्थ होता है डर और हाइड्रो मतलब पानी, तो जल से डरने का जो संबंध होता है वो कुत्ते के काटने के कारण होता है, ठीक है। तो वायरोलॉजी संबंधित है, तो विषाणुओं का जो अध्ययन करते हैं उसको वायरोलॉजी कहते हैं। खून का थक्का नहीं जमता है जब हीमोफीलिया नामक रोग हो जाता है। इसमें क्या होता है कि विटामिन के की जो है कमी हो जाती है, इस वजह से हीमोफीलिया नामक रोग हो जाता है और खून का थक्का उसमें नहीं जम पाता, ठीक है, जिसमें प्लेटलेट्स है उसमें कमी हो जाती है, ठीक है। ट्रोकोमा एवं ग्लूकोमा रोग संबंधित है, तो ये जो है आंख से संबंधित है और कहीं ना कहीं विटामिन ए की कमी से होता है। विटामिन ए की पूर्ति के लिए गाजर जो है अच्छा कंपोनेंट है। प्लाज्मोडियम पर जीवी है, तो ये एक मलेरिया रोग वाहक है, ठीक है, प्लाज्मोडियम, ठीक है, तो जो मादा एनाफिलीज मच्छर के कारण होता है। पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकरण है? तो ये इलेक्ट्रॉन का ही प्रतिकरण है। जड़ों के रूपांतरण का उदाहरण कौन सा है? तो मूली, गाजर एवं जो शकरकंद है ये सभी के सभी क्या है, जड़ के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है। और तारों के टिमटिमाना ये किसके कारण होता है? तो प्रकाश का अपवर्तन के कारण ही होता है, प्रकाश का टिमटिमाना।
तो अब बात कर लेते हैं इसमें प्यूट्रिक ग्रंथि पाई जाती है तो मस्तिष्क में पाया जाता है। दो प्रमुख वंशानुगत रोग कौन कौन से हैं? वर्णांधता एवं हीमोफीलिया, ठीक है। तो दो ये वंशानुक्रम है, मतलब एक वंश से दूसरे वंश में जाने वाला रोग है। वर्णांधता मतलब क्या होता है? कम दिखा, मतलब थोड़ा सा रतौंधी, और वर्ण मतलब क्या होता है? रंग। तो यहाँ पास जो रंग होता है ना, कलर ब्लाइंडनेस, तो अगर आपके फैमिली में अगर किसी को है तो उसके आने वाले जो वंश होंगे उनमें वर्णांधता पाया जाता है। हीमोफीलिया भी उसी प्रकार का ही है, ठीक है। तो थायरोक्सिन जो हार्मोन है वो स्रावित होता है, कहाँ से स्रावित होता है? तो थायराइड ग्रंथि से होता है। मछलियाँ मांस लेती है तो मछलियाँ सॉरी सांस लेती हैं, तो मछलियाँ किससे सांस लेती है? तो गिल्स से सांस लेती है। तने के रूपांतरण का उदाहरण है तो आलू, अदरक और जो है प्याज, ये सभी के सभी जो है तने का ही रूपांतरण है। बहुत बार इस प्रश्न को पूछा जा चुका है। दोस्तों अगर इसका पीडीएफ आपको चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल Abhyas online class साथ जुड़ जाइए, वहां से इसका पीडीएफ आप आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। लोहे की पर्याप्त मात्रा में सर्वाधिक मात्रा किसमें पाया जाता है? तो पालक का जो पत्ता होता है, पालक भाजी, उसमें जो है सर्वाधिक मात्रा में लोहा पाया जाता है, ठीक है। लोहा मतलब आयरन पाया जाता है, ठीक है। स्वस्थ शरीर में खून की मात्रा कितना होता है? 5 से 6 लीटर जो है होता है, ठीक है। वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा संतुलित है वह प्रकाश संश्लेषण द्वारा, मतलब वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा संतुलित होता है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, क्योंकि उसमें जो है प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण किया जाता है और ऑक्सीजन को क्या किया जाता है? रिलीज किया जाता है। तो प्रकाश संश्लेषण होगा तभी तो ये क्रिया होगी ना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो माइक्रोलॉजी कहलाता है। हड्डियों में मुख्यतः पाया जाता है कैल्शियम और फॉस्फेट, ठीक है। मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? 46 होती है। अगर इस प्रश्न में यही पूछे कि मानव में गुणसूत्र की जोड़ी कितना होता है तो 23 जोड़ी पाया जाता है, ठीक है। प्रश्न अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि ये प्रश्न घुमा करके पूछता है। तो मानव शरीर में गुणसूत्र की संख्या बोलेगा तो 46 आपको आंसर देना है, तो गुणसूत्र का जोड़ा पूछे जाएगा तो 23 आपको बताना होगा, ठीक है। रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है तो किसमें होता है? अस्थि मज्जा में होता है। अस्थि मज्जा क्या होता है? देखिए अगर आपका कोई हड्डी है तो हड्डी के बीचों बीच क्या होता है, एक छोटे छोटे क्या होते हैं, एक छिद्र होते हैं, उसी को ही अस्थि मज्जा कहा जाता है। तो दूध में उपस्थित जो प्रोटीन होता है उसको क्या कहा जाता है? तो केसिन नाम से उनको जाना जाता है। मेढक के हृदय में होता है तो उनके मेढक में 3 भाग, जैसे हमारा हृदय है उसमें 4 भाग बटा होता है ना, दायां आलिंद, बायां आलिंद, दायां निलय, बायां निलय, उसी तरीके से मेढक में जो है दोस्तों 3 भाग में ये बटा होता है। मानव शरीर का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथि कौन सा है? पिट्यूटरी ग्रंथि है जो हमारे ब्रेन में पाया जाता है। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है वो है कैल्शियम, जो कि हड्डियों के रूप में पाया जाता है, ठीक है। अनुवांशिकता के नियम का जन्मदाता कौन है? ग्रेगर मेंडल, जो सामान्य तौर पर मेंडल के नाम से आप जानते होंगे। किसान का परम सहायक है केंचुआ, ठीक है, जो कि हमारे खरपतवार के तौर पर जो है मिट्टियों को उपजाऊपन देने के लिए केंचुआ इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और यहीं से केचुआ खाद भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। कोशिका शब्द का निर्माण किसका था? तो वर्ड ब्राउन का था, ठीक है। रॉबर्ट ब्राउन ने जो है कोशिका शब्द का निर्माण किया। तो कोशिका के खोजकर्ता के रूप में रॉबर्ट ब्राउन को भी जाना जाता है। और केंद्रक की खोज के लिए दोस्तों जो कोशिका के अंदर होता है उसको रॉबर्ट हुक है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। सबसे बड़ा फल एवं पुष्ट है वो है आर्किडियस तथा रेफ्लेसिया, ठीक है। स्तंभकंद, घनकंद, सकलकंद एवं प्रकंद का उदाहरण है। तो ये जो है सभी हैं, आलू, केसर, प्याज तथा अदरक के ये उदाहरण है। उसी तरीके से अमरूद, अंगूर, शरीफा तथा टमाटर में खाने योग्य भाग कौन सा होता है? वो फल भित्ति होता है। तो फल भित्ति के मतलब फल के अंदर का हिस्से को खाया जाता है, उसको क्या कहा जाता है? फल भित्ति कहलाता है, ठीक है। आम, पपीता तथा बेर में खाया जाने वाला योग्य भाग क्या होता है? तो वो मध्य फल भित्ति होता है, क्योंकि ऊपर का हिस्सा हम नहीं खाते हैं, बीज का खाते हैं और अंदर में क्या होता है उसका बीज रहता है, ठीक है। जैसे आम के अंदर गुठली होता है ना, उसी पपीते के अंदर भी उनके बीज होते हैं। तो अब बेर के बीच में क्या होता है उसका गुठली होता है, तो हम उसको खाते हैं क्या? नहीं खाते। तो मध्य फल भित्ति क्या हो जाएगा इसके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और अमरूद, अंगूर, इनमें क्या होता है? फल भित्ति, ठीक है। अमरूद तथा आलू में खाने योग्य भाग क्या होता है? ये है वो तना की श्रेणी में आता है। प्यूट्रिक ग्रंथि किस में होता है? मस्तिष्क में होता है। जैसे मैंने बताया कि हमारे शरीर का सबसे इंपॉर्टेंट ग्रंथि कौन सा था? प्यूट्रिक ग्रंथि, मैंने ऊपर बताया ना, और यहाँ वहीं पास बताया था कि कहाँ पाया जाता है, तो ये मस्तिष्क में पाया जाता है। रंग का प्रकीर्णन निर्भर करता है, तो ये वेवलेंथ अर्थात तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है। रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है तो वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से छोटा बनता है। सूर्य प्रकीर्णन के कारण अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देता है, तो अंतरिक्ष यात्री को जो है दोस्तों प्रकीर्णन के कारण ही काला दिखाई देता है। जल का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? वर्षा का जल है। ग्रीन हाउस प्रभाव गैस और एक प्रकार का कार्बन डाइऑक्साइड गैस है। दाढ़ी बनाने के लिए जो हम दर्पण यूज़ करते हैं वो कौन से प्रकार का होता है? वो अवतल दर्पण होता है, ठीक है। उसी तरीके से जिनका प्रयोग जो है डॉक्टर भी करते हैं दांत को देखने के लिए। नाभिकीय विखंडन में प्रयुक्त होता है यूरेनियम का प्रयोग होता है। चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण त्वरण जो है पृथ्वी की तुलना में कितना है? 1/6 भाग है, ठीक है। द्रव अवस्था में पाई जाने वाले धातु कौन सा है? तो वह है पारा। सुहारी का पानी ठंडा होता है, मतलब सुहारी का मतलब जो होता है ना क्या, जिसको सुराही बोलते हैं ना, तो सुराही जिसका ऊपर वाला हिस्सा क्या होता है पतला होता है, नीचे में क्या होता है भरा हुआ रहता है नीचे स्टैंड इस तरीके से, तो ये इसका इस तरीके से होता है। तो इसका जो पानी ठंडा भरे रहने का रीज़न क्या है? उस वाष्पीकरण के कारण, इसमें सर्वाधिक वाष्पीकरण होता है, इस वजह से इसमें क्या होता है दोस्तों वाष्पीकरण के कारण ही ज़्यादा देर तक ठंडा रहता है। तो दूध में पाई जाने वाली शर्करा क्या है? लैक्टोज है, ठीक है। उसी तरीके से लैक्टोबैसिलस नामक जो है उसमें पाया जाता है छोटे छोटे जीवाणु, आपको पता होगा, जिसको हम लोग सामान्य तौर पर खा जाते हैं, ठीक है। मूत्र का निर्माण होता है किसमें होता है दोस्तों? किडनी में होता है, वृक्क में, जिसके अंतर्गत वृक्क के अंतर्गत और भी होता है, क्या होता है? नेफ्रॉन होता है, ठीक है। तो वृक्क की जो इकाई होती है वह नेफ्रॉन होती है। सबसे लंबा कृमि होता है वो क्या होता है? टैप वर्म। उसी तरीके से प्रकाश वर्ष किसकी दूरी होती है? तो मतलब प्रकाश वर्ष किसकी मात्रा होती है? दूरी की मात्रा होती है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों जितने भी मैंने क्वेश्चन बताए सभी के सभी इंपॉर्टेंट है। और इसी तरीके का अगर वीडियो चाहिए तो चैनल के साथ जुड़े रहिए और कमेंट करके भी ज़रूर बताइए दोस्तों कि इसी तरीके का वीडियो आपको कौन से टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि लगातार जो है इसी तरीके का वीडियो मैं आपको लाने वाला हूँ, आपका प्रिपरेशन कराने वाला हूँ। जो स्टूडेंट नया है बिल्कुल चैनल के साथ जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके का ज्ञानवर्धक वीडियो लगातार आते रहेगा। और इसका PDF जो है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल Abhyas online class में मिल जाएगा, वहाँ जाकर के आप जो है आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं, और प्लेलिस्ट में भी बहुत सारे वीडियोस हैं और लगातार जो है MCQ के माध्यम से मैं आपका क्लास लेते रहता हूँ, तो बिल्कुल चैनल के साथ जुड़े रहिए। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।